हे गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बेसन की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सी सब्जी। अगर आप हो गए हैं हरी सब्जी खा खा के बोर, तो एक बार ये सब्ज़ी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए इस आसान सी सब्ज़ी को बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने लिया है एक कप बेसन। अब हम उसमें सूखे मसाले डाल देते हैं। तो उसी के साथ मैंने लिया एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच अजवाइन, जिन्हें हमें हाथों से क्रश कर लेना है, इसे मसल लेना है। आप वीडियो में देख सकते हैं, उससे इसका टेस्ट इन्हेंस हो जाएगा। और साथ में मैं ले रही हूँ एक चम्मच धनिया पाउडर, स्वाद अनुसार नमक। आप नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग घटा भी सकते हैं और बढ़ा भी सकते हैं। अब मैं यहाँ ले रही हूँ एक मीडियम साइज़ प्याज, जिन्हें मैंने बारीक टुकड़ों में कट कर लिया था और उसे मैंने इसमें डाल लिया। और साथ में दो हरी मिर्च, जिन्हें भी मैंने बारीक टुकड़ों में कट कर ली थी। इसमें हम डाल देंगे अब आधा कप पानी, यानी कि हमने एक कप बेसन लिया है तो उसके लिए हमें आधा कप पानी लेना है। और इसे मिक्स करते जाएंगे और डालते जाएंगे, एक साथ नहीं डालें, नहीं तो कभी-कभी क्या होता है बेसन गीला हो जाता है। तो हम मिक्स करते जाएंगे और पानी डालते जाएंगे, लेकिन हमें आधे कप से ज़्यादा पानी इसमें नहीं डालना है, नहीं तो जो बेसन है ना वो गीला हो जाएगा। और बस अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेंगे। और आप देख रहे हैं वीडियो में मैं एक साइड ही मिक्स कर रही हूँ, मतलब एक ही डायरेक्शन में मिक्स कर रही हूँ। वो इसीलिए क्योंकि अगर हम एक ही डायरेक्शन में मिक्स करेंगे ना तो बेसन के अंदर एक फ्लफीनेस आ जाएगी, मतलब बेसन है ना वो हल्का हो जाएगा। उससे क्या होगा, जब हम इसकी सब्ज़ी बनाएंगे ना तो मुंह में जाते से ही घुल जाएगी। तो चार से पाँच मिनट तक हमें उसे घोल लेना है। उसके बाद मैं यहाँ ले रही हूँ एक चम्मच हरा धनिया, जिसे मैंने बारीक टुकड़ों में कट कर लिया था, और उसे भी हम मिक्स कर देंगे। और आप देख सकते हैं बेसन कितना हल्का हो गया है, क्योंकि मैंने इसे चार से पाँच मिनट तक ऐसे ही घुमा लिया था। आप चाहें तो किसी चम्मच से भी इसे अच्छी तरह से इसी तरह घुला लीजिएगा। यहाँ ले लिया है मैंने एक मिक्सी जार, उसमें हम डाल देंगे दो मीडियम साइज़ प्याज, जिन्हें मैंने बड़े-बड़े टुकड़ों में कट कर लिया था। साथ में मैं ले रही हूँ एक इंच अदरक का टुकड़ा और दो हरी मिर्च। इन्हें हमें मिक्सी में अच्छी तरह से पीस लेना है ताकि एक महीन पेस्ट हो जाए। दूसरी साइड मैंने यहाँ रख दिया है कढ़ाई में तेल, और तेल को अच्छी तरह से हमें गर्म कर देना है। गैस की फ्लेम हमें हाई रखना है। और अब गर्म हो गया है, हम कैसे चेक करेंगे, थोड़ा सा बैटर हमें डाल के देखना है। और देखिए कैसे बुलबुले आ गए हैं, मतलब तेल गर्म है। अब हम इसमें बेसन डालते जाएंगे और अच्छी तरह से इसको तलने देंगे। तो मैंने यहाँ चम्मच से डाल दिया है, आप चाहें तो हाथ से भी डाल सकते हैं इस तरह से।
और सारा बैटर हम इसके अंदर डाल देंगे और हमें वही डालना है जहाँ पे आप देख सकते हैं तेल है, क्योंकि एक के ऊपर अगर हम एक डालेंगे ना तो वो चिपक जाएंगे। तो बस इनको अच्छी तरह से डाल देंगे और गैस की फ्लेम हमें हाई रखना है। अगर हमने लो रखी besan तेल सोख लेगा। और दो मिनट तक हमें ऐसे ही छोड़ देना है। उसके बाद हम इसकी साइड छुड़ा लेंगे नीचे से, क्योंकि हमें दोनों साइड से अच्छी तरह से इसको तलना है। तो बस ऐसे साइड घुमाते जाएंगे ताकि दोनों साइड से अच्छी तरह से ये तला जाए। और आप देख सकते हैं इसमें गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है, तो इसे हम निकाल लेंगे। बस इससे ज़्यादा हमें नहीं करना है। तो यहाँ मैंने ले लिया है टिश्यू पेपर, उसके ऊपर हम निकाल लेंगे ताकि जो भी एक्स्ट्रा तेल होगा ना वो इसके ऊपर आ जाएगा। और देखिए आप कलर कितना अच्छा आया है इसका। तो बस अब हम इसमें दूसरा बैच निकाल लेते हैं। तो तेल हमारा गर्म ही है और उसमें हम वापस से besan डाल देंगे और besan को हमें अलग-अलग करके डालना है। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि आने वाले मेरे सारे वीडियो आप तक आसानी से पहुंच जाए। और हाँ, बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा, यानी कि घंटी। अगर आप घंटी दबाएंगे तो नोटिफिकेशन आपके पास जल्दी से जल्दी पहुंचेगा और ये बिल्कुल फ्री है। तो इसी तरह से मैंने देखिए पूरी पकौड़े अच्छे से निकाल ली है और बस इसे हम अब साइड में रख देंगे। उसी कढ़ाई में मैंने दो बड़े चम्मच तेल रख लिया है, बाकी तेल को मैंने साइड में निकाल दिया है और उसे अच्छे से गर्म होने देंगे। और गर्म हो गया है तो अब मैं यहाँ डाल रही हूँ आधी चम्मच जीरा, एक दालचीनी का टुकड़ा, एक हरी इलायची, दो लौंग और एक तेज़पत्ता। और साथ में मैं यहाँ डाल रही हूँ जो हमने प्याज का पेस्ट बनाया था ना, वो हम इसमें डाल देंगे अच्छी तरह से। और गैस की फ्लेम हमें लो रखनी है। कलर चेंज होने तक हमें इसे अच्छी तरह से लो फ्लेम पे भून लेना है। अब प्याज और हरी मिर्च का कलर चेंज हो गया है तो इसमें हम डाल देंगे एक मीडियम साइज़ टमाटर जिसे मैंने मिक्सी में पीस लिया था, और उसे भी हमें एक मिनट तक तलना है ताकि टमाटर बहुत अच्छे से तला जाए और बहुत ही अच्छा सा टैंगी सा एक टेस्ट आ जाए उसमें। और एक मिनट हो गया है, आप देखेंगे कि तेल कैसे ऊपर आ गया है, मतलब हमारा जो टमाटर है वो अच्छी तरह से भुन गया है। इसमें हम सूखे मसाले डाल देंगे। तो मैंने यहाँ ले लिया है एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे एक मिनट के लिए। मसाला अच्छे से मिक्स हो गया है तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक चौथाई कप पानी, ताकि जो मसाला है वो नीचे लगे ना और अच्छे से भुन जाए। और धीमी आंच पे ही हमें इसे भुनना है जब तक कि इसका कलर चेंज नहीं हो जाए और जो तेल है वो ऊपर नहीं आ जाए। तो आप देखेंगे तीन से चार मिनट बाद तेल कैसे ऊपर आ गया है, मतलब जो हमारा मसाला है वो अच्छी तरह से भुन गया है। अब मैं यहाँ ले रही हूँ हाफ़ कप दही, यानी कि आधा कप दही, और मैंने अच्छे से उसको फेंट लिया था।
उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ। गैस की फ्लेम हमें लो रखनी है और इसे अच्छी तरह से चलाते जाना है। चलाते हुए ही इसको मिक्स करना है, इसको ऐसे नहीं छोड़ना है, नहीं तो जो दही है ना वो फट जाएगा। तो बस इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और आप थोड़ी देर बाद आप देखेंगे कि तेल कैसे ऊपर आ गया है, मतलब जो दही है वो अच्छी तरह से भुन गया है। अब यहाँ मैं डाल रही हूँ दो कप पानी। आपको जैसे भी gravy की कंसिस्टेंसी रखनी है आप घटा या बढ़ा सकते हैं। और इसको अच्छी तरह से हम मिक्स कर देंगे। गैस की फ्लेम हमें हाई कर देनी है ताकि इसमें एक अच्छा सा उबाल आ जाए। और अब हम इसमें नमक भी डाल देते हैं। तो मैंने यहाँ एक छोटी चम्मच नमक डाला है, आप टेस्ट के अकॉर्डिंग घटा भी सकते हैं या बढ़ा भी सकते हैं। अच्छे से इसको मिक्स कर दिया और बस इसको उबाल आने तक हम ऐसे ही छोड़ देंगे फुल फ्लेम पे। और देखेंगे आप एक से दो मिनट बाद अच्छे से उबाल आ गया है इसमें। तो अब हम इसमें डाल देंगे हमारी बेसन की पकौड़ी जो हमने निकाल के रखी थी। एक बार इसको मिक्स कर देंगे और चार से पाँच मिनट के लिए हम मीडियम फ्लेम पे ऐसे ही रहने देंगे। और आप देखेंगे कि पाँच मिनट हो गए हैं, तेल कैसे ऊपर आ गया है, मतलब जो हमारी सब्ज़ी है वो अच्छी तरह से रेडी हो गई है। लास्ट में अब मैं इसमें डाल रही हूँ हरा धनिया। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।